नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल gk exam में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं पुस्तकालयाध्यक्ष ग्रेड थर्ड की सीधी भर्ती परीक्षा के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम राजस्थान सामान्य ज्ञान का हमारा टॉपिक है पशुधन के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, इससे पहले मैं इसके आठ पार्ट अपलोड कर चुका हूँ और मैं हम सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, जिसमें हमने आठ टॉपिक कंप्लीट कर दिए हैं और आज हमारा नौवां टॉपिक है पशुधन। हम इसमें राजस्थान के पशुधन से संबंधित पचास महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिसमें हार्ड क्वेश्चन भी है और ईजी क्वेश्चन भी है। फ्रेंड्स, आज इस, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि पशुधन से जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं वो सारे के सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम पुस्तकालयाध्यक्ष में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। तो आइए फ्रेंड्स, हम शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमारा आज का एक नंबर क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने गोवंश के संरक्षण, सुरक्षा, विकास के लिए राष्ट्रीय कामधेनु आयोग की स्थापना को मंजूरी कब दी है? ये आपको बताना है, मंजूरी कब दी है। फ्रेंड्स, आप साथ साथ में कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताते चलें, जिससे आपको भी पता चल सके कि आपकी तैयारी कितनी है, और साथ साथ में बताते चलें। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर रहेगा छः फरवरी दो हज़ार उन्नीस को स्थापना की मंजूरी दी है। छः फरवरी दो हज़ार उन्नीस को। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। राजस्थान में Jaipur exhibition and convention centre Sitapura में पहला राज्य स्तरीय गोरक्षा सम्मेलन कब आयोजित किया गया ये आपको बताना है, कब आयोजित किया गया है। तो फ्रेंड्स जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बताते चले साथ साथ में। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर रहेगा दो मार्च दो हज़ार उन्नीस को। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। फ्रेंड्स, मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूंगा, हम जल्दी जल्दी इस क्वेश्चन करते चलेंगे। राजस्थान में ऊँटों के संरक्षण एवं ऊँट पालकों की आय में वृद्धि हेतु ऊँटनी के दूध का प्रसंस्करण एवं विपणन करने के लिए आरसीडीएफ के माध्यम से कहाँ एक मिनी प्लांट स्थापित किया जाएगा, यह आपको बताना है। कहाँ पे एक मिनी प्लांट स्थापित किया जाएगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं फ्रेंड्स। तो इसका सही आंसर रहेगा जयपुर में। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से जिले में बांकलिया फार्म पर भैंस पालन योजना आरंभ की गई है? फ्रेंड्स, अब आपके पास पाँच सेकंड का समय है, साथ साथ में कमेंट बॉक्स में लिखकर बताते चलें कौन से जिले में बांकलिया फार्म पर भैंस पालन योजना आरंभ की गई है, कौन सा जिला है जल्दी से बताएं। तो वो है नागौर। दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे कम मुर्गी पालन करने वाला, सबसे कम मुर्गी पालन करने वाला जिला कौन सा है वो आपको बताना, कौन सा जिला है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं, जिससे आपको भी पता चल सके आपकी तैयारी कितनी है। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर रहेगा धौलपुर। तीन नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जिला सजावटी मछलियों के बाजार के रूप में प्रसिद्धि पा रहा है? कौन सा जिला है जो सजावटी मछलियों के बाजार के रूप में प्रसिद्धि पा रहा है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं फ्रेंड्स। सही आंसर क्या रहेगा? तो कौन सा जिला है फ्रेंड्स, जल्दी से बताएं कौन सा जिला? जयपुर। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, राजस्थान के तालाबों में मछली की कतला, रोहिता, काला बांसिल, मृगल मुलेट एवं रोहू किसमें पाली जाती है? जो किसमें सजावटी मछलियों के नाम है मैंने आपको जो बताए हैं वो वो किसमें जो पाली जाती है, कहाँ पे इसमें पहला प्रसिद्धि कौन सा शहर पा रहा है? जयपुर है। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
पशुओं का वजन किस सूत्र के द्वारा ज्ञात किया जाता है, ये आपको बताना है। पशुओं का वजन किस सूत्र के द्वारा ज्ञात किया जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, जल्दी से बताएं, पाँच सेकंड का समय है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर रहेगा शेफर अग्रवाल मलिक के सूत्र से। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। पशुओं के सींग हटाने के लिए कौन सा रसायन काम में लिया जाता है, ये आप बता दीजिए, जल्दी इस कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिए। फ्रेंड्स वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर करना, क्योंकि मैं आपका बिना समय गंवाए आपके लिए जल्दी जल्दी उनके आंसर बना रहा हूँ। हम बहुत मेहनत के साथ हम आपके लिए वीडियो तैयार कर रहे हैं, तो फ्रेंड्स लाइक तो जरूर बताएं। और फिर मैं आपको बता दूँ कि हम रोजाना सुबह पाँच बजे करंट अफेयर की लाइव क्लास करते हैं, जिसमें आपके लिए टॉप फोर्टी क्वेश्चन जो कि आपके जितने भी एग्जाम है, जितने भी एग्जाम है सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप वो वीडियो भी आपसे जरूर देंगे। अब इसका आंसर बताएं, पशुओं के सींग हटाने के लिए कौन सा रसायन है काम में लिया जाता है, जल्दी से बताएं फ्रेंड्स, कौन सा रसायन काम में लिया जाता है। तो इसका सही आंसर रहेगा कास्टिक पोटास। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट, दूध में मिठास किसके कारण होता है, ये आपको बताना है। दूध में मिठास किसके कारण होता है, जल्दी से बता दीजिए किसके कारण होता है दूध में मिठास। पाँच सेकंड का समय है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर रहेगा लैक्टोज, दुग्ध शर्करा के कारण। लैक्टोज के कारण, दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, लैक्टोज के कारण है दूध में मिठास होता है। चलिए नेक्स्ट, दूध का हिमांक होता है कितना होता है, जल्दी से आप बता दीजिए, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं दूध का हिमांक कितना होता है। चार ऑप्शन आपके सामने है। फ्रेंड्स इसका सही आंसर रहेगा तीन नंबर ऑप्शन जीरो पॉइंट पाँच पाँच डिग्री सेंटीग्रेड। तीन नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। दूध का हिमांक कितना होता है, जीरो पॉइंट पाँच पाँच डिग्री सेंटीग्रेड, यानी जीरो पॉइंट पचपन डिग्री सेंटीग्रेड होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। निर्जमीकृत दूध का रंग होता है कैसा होता है, जल्दी से बताइए निर्जमीकृत दूध का रंग कैसा होता है। चार ऑप्शन आपके सामने है। फ्रेंड्स जल्द इसका सही आंसर रहेगा हल्का गुलाबी। दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दूध से क्रीम निकालने के लिए दूध का तापमान होना चाहिए कितना होना चाहिए, वो आप बताएं, जल्दी से बताएं। दूध से क्रीम निकालने के लिए दूध का तापमान कितना होना चाहिए। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, फारेनहाइट में ये तापमान। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर रहेगा नब्बे डिग्री फारेनहाइट। तीन नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। दूध से क्रीम निकालने के लिए दूध का तापमान कितना होना चाहिए, नब्बे डिग्री फारेनहाइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। दूध में तीखापन किसके कारण होता है? दूध में तीखापन किसके कारण होता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं फ्रेंड्स। इसका सही आंसर क्या रहेगा? चार ऑप्शन आपके सामने हैं। दूध में तीखापन किसके कारण होता है? पेप्टोन्स एवं एमिनो एसिड के कारण। तीन नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। दूध में अम्लता परीक्षण के लिए काम में लेते हैं, क्या काम में लेते हैं? दूध में अम्लता परीक्षण के लिए काम में लेते हैं, क्या काम में लेते हैं फ्रेंड्स? तो सोडियम डाईहाइड्रोक्साइड लेते हैं। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बकरी के दूध में पाई जाने वाली विशेष प्रकार की गंध कहलाती है। बकरी के दूध में जो गंध पाई जाती है वो विशेष प्रकार की गंध है, उसे क्या कहते हैं? जल्दी से बताएं कमेंट बॉक्स में लिखकर फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं गोटी। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। तो बकरी के दूध में विशेष प्रकार की गंध पाई जाती है, इसे गोटी कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
राजस्थानी जनजीवन में ऊंट के आगे की टांगों के सहारे लटकती नेवार को कहा जाता है, क्या कहा जाता है वो आपको बताना है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। और आप पहली बार अगर चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें तथा सामने के बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे आगे जो भी वीडियो आए सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि राजस्थान के मैं फर्स्ट पार्ट का आज हमारा नौवां पार्ट है और सेकंड पार्ट जिसमें हमने राजस्थान पुस्तकालय से संबंधित और कंप्यूटर से संबंधित पांच पार्ट अपलोड कर दिए, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। और राजस्थान के हमने सिलेबस के अकॉर्डिंग आठ पार्ट अपलोड कर चुके हैं और आज हमारा नौवां पार्ट है rajasthan में पशुधन, नौवां पार्ट है। तो आप हमारे अगर पीछे की वीडियो आपने नहीं देखे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आपसे वो वीडियो प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन है, राजस्थान के जनजीवन में ऊँट के आगे की टांगों सारे लटकती नेवार को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख करता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, क्या कहा जाता है उसे? गोड़िया या सरिया कहा जाता है। दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गाय के दूध का पीएच मान कितना होता है? गाय का जो दूध होता है उसका पीएच मान कितना होता है वो आपको बताना है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं कितना होता है फ्रेंड्स, कितना होता है इसका? छः दशमलव चार से छः दशमलव छः तक होता है, छः दशमलव चार से लेकर छः दशमलव छः तक बीच में होता है। तो एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट, सामान्य दूध का पीएच मान कितना होता है? सामान्य दूध का पीएच मान कितना होता है? चार ऑप्शन आपके सामने, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख करता है फ्रेंड्स। मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, जल्दी जल्दी आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ और इसके आंसर बता रहा हूँ। तो सामान्य दूध का पीएच मान कितना होता है? कितना होता है? छः दशमलव छः। दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही। चलिए next question, cattle feed plant स्थित है, केटल फीड प्लांट स्थित है कहाँ पे स्थित है ये आपको बताना है, जल्दी से बता दीजिए। चार ऑप्शन आपके सामने है, कहाँ पे स्थित है ये? ये पाली में स्थित है। दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही। केटल फीड प्लांट कहाँ स्थित है ये? ये पाली में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हाफ ए मिलियन जॉब कार्यक्रम संबंधित है, हाफ ए मिलियन जॉब कार्यक्रम संबंधित है, किससे संबंधित है? जल्दी से बताएं फ्रेंड्स, किससे संबंधित है ये? ये बतख से संबंधित है। दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। चारवादार किसे कहा जाता है? चारवादार किसे कहा जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, किसे कहा जाता है? जल्दी से बताएं। चारवादार किसे कहा जाता है? घोड़े की परिचर्या करने वाले व्यक्ति को कहा जाता है। किसे? घोड़े की परिचर्या करने वाले व्यक्ति को कहा जाता है। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट, चीड़ क्या है? चीड़ क्या है? वेरी इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप बता सकते हैं चीड़ क्या है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। तो इसे ऊँट का जो मूत्र होता है उसे चीड़ कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? चीड़ कहते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे आप लाइक जरूर कर देना और कमेंट बॉक्स में लिखकर एक बार जरूर बताना कि हम आप हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताएं। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी नस्ल ऊँट की है?
कौन सी नस्ल है ऊँट की है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। आपके सामने चार ऑप्शन है, जल्दी से बता दीजिए कौन सी नस्ल ऊँट की है। चार ऑप्शन जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। फ्रेंड मैं आपको बता दूंगी सिंधी, कच्छी और अलवरी ये तीनों ही ऊँट ऊँट की नस्ल है, तो इसका चार नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ऊँट पालक जाति किस नाम से जानी जाती है? जो ऊँट पालक जाति होती है उसे किस नाम से पुकारा जाता है? जल्दी से बताएं कमेंट बॉक्स में लिखकर, आप बता सकते हैं। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तो इसका सही आंसर रहेगा रेबारी। चार नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। फ्रेंड्स आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर एक बार जरूर बताना कि फिफ्टी में से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुमेह रोगियों के लाभार्थी ऊँटनी के प्रसंस्कृत दूध का विपणन किसके द्वारा किया जाता है, वो आपको बताना है। मधुमेह रोगियों के लाभार्थी ऊँटनी के प्रसंस्कृत दूध का विपणन किसके द्वारा किया जाता है, कौन सी डेयरी है जिसके द्वारा किया जाता है? तो जल्दी से बताएं कौन सी डेयरी है वो, बीकानेर डेयरी। दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए next question, very important question है फ्रेंड्स। लगभग 75% काले मुंह व 25% सफेद मुंह वाली बागड़ी नस्ल की भेड़ राजस्थान के किस जिले में पाई जाती है? पचहत्तर परसेंट जिनका मुंह काला है और 25% सफेद है, वो नस्ल भेड़ की नस्ल किस जिले में पाई जाती है, राजस्थान के किस जिले में पाई जाती है फ्रेंड्स? तो किस जिले में पाई जाती है जल्दी से बताएं आप, किस जिले में पाई जाती है? चार ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से बता दीजिए किस जिले में पाई जाती है। अलवर जिले में पाई जाती है। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में भेड़ों की वह कौन सी नस्ल है जिसके कान चरते समय जमीन को स्पर्श करते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भेड़ों की वह कौन सी नस्ल है जिसके कान चरते समय जमीन को स्पर्श करते हैं? जल्दी से बता दीजिए कौन सी है फ्रेंड्स। वो है सोनाड़ी, सनोथर भी बोलते हैं जिसे, सोनाड़ी। दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन हम आपके लिए सिलेक्टेड क्वेश्चन है, किसी बुक से नहीं लिए हैं, ये हमारे कम कंपटीशन एग्जाम की तैयारी के लिए जो कोचिंग में पढ़ाते हैं उनके क्वेश्चन तैयार किए हुए हैं। तो हम हम आपके लिए स्पेशल इसका वीडियो बनाए। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इसे आप लाइक ज़रूर कर देना, लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। हम अलग अलग बुक से आपके ये क्वेश्चन लिए हैं, कंपटीशन में जो आपके लिए तैयार करते हैं, हम एग्जाम बच्चों की तैयारी के लिए उनका एग्जाम लेते हैं, परीक्षा लेते हैं, वही क्वेश्चन है जो मैं आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं। भेड़ों के कौन से नस्ल है जिसके कान चरते समय जमीन को स्पर्श करते हैं? तो बिल्कुल ईजी है, सोनाड़ी सनोथर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय भेड़ व ऊन अनुसंधान संस्थान का मरु क्षेत्रीय परिसर उपकेंद्र कहाँ स्थित है? ये आपको बताना है कहाँ पे स्थित है फ्रेंड्स ये। तो ये है बिछवाल बीकानेर में। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट, एल्पाइन एवं टोगनबर्ग नस्ल किस पशु की है जिसे राज्य में स्विट्जरलैंड से मंगवाया गया है? जल्दी से बताएं, एल्पाइन एवं टोगनबर्ग नस्ल किस पशु की है जिसे राज्य में स्विट्जरलैंड से मंगाया गया? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स। तो कौन सा है? बकरा है।
चार नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागौरी बैलों की उत्पत्ति स्थल सुहालक प्रदेश को माना जाता है, वह किस जिले में स्थित है? जल्दी से बताएं, जल्दी से बता दीजिए। नागौरी बैलों का उत्पत्ति स्थल है सुहालक प्रदेश को माना जाता है, ये किस जिले में स्थित है? तो किस जिले में स्थित है ये? नागौर जिले में स्थित है। दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से गाय की विदेशी नस्ल है। निम्न में से गाय की विदेशी नस्ल कौन सी है? जल्दी से बताएं कौन सी है। चार ऑप्शन आपके सामने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो कौन सी है गाय की विदेशी नस्ल? ये जर्सी और होलिस्टीन दोनों ही है फ्रेंड्स। तो इसका सही आंसर एक उपयुक्त एक एवं दोनों, तीन नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिक दूध देने वाली गाय की वह नस्ल जो लाल व लाल सिंधी व साहिवाल की मिश्रित नस्ल है, कौन सी है? जल्दी से बताएं फ्रेंड्स। चार ऑप्शन आपके सामने है, कौन सी है वो? वो है राठी, जो कि लाल सिंधी व साहिवाल की मिश्रित नस्ल है। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जालोर, सिरोही, पाली तथा बाड़मेर जिलों में पाई जाने वाली गाय की भारत की सबसे भारी नस्ल कौन सी है? वो आपको बतानी है। भारत की सबसे भारी नस्ल कौन सी है? तो कौन सी है वो? कांकरेज है। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। वृषभ पालन केंद्र स्थित है। वृषभ पालन केंद्र स्थित है कहाँ पे स्थित है? जल्दी से बता दीजिए कहाँ पे स्थित है ये। ये कुमेर में भी है, रामसर में भी है और डग में भी है। इसका सही आंसर रहेगा उपयुक्त सभी। चार नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, तीनों जगह वृषभ पालन केंद्र स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कुमेर नामक स्थान पर मुर्रा नस्ल की भैंस का प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया है। यह स्थान किस जिले में स्थित है? यह स्थान किस जिले में स्थित है? जल्दी से बताएं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड। तो किस जिले में स्थित है ये? भरतपुर में। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भैंस की सर्वश्रेष्ठ नस्ल मुर्रा का उपनाम है। भैंस की सर्वश्रेष्ठ नस्ल मुर्रा का उपनाम क्या है? जल्दी से बता दीजिए क्या नाम है इसका। तो इसका नाम है खुड़ी या खुंडी कहते हैं इसे। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के दक्षिणी भाग में पाई जाने वाली भैंस की वह नस्ल जो श्रेष्ठ मादा जानवर का पुरस्कार प्राप्त कर चुकी है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, श्रेष्ठ मादा जानवर का पुरस्कार प्राप्त कर चुकी है वह कौन सी नस्ल है? जल्दी से बता दीजिए, आप जल्दी से बताएं कौन सी है वो। वो है जाफराबादी। तीन नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। दूध में सबसे अधिक वसा प्रतिशत किस नस्ल की भैंस में होता है? दूध में सबसे अधिक वसा प्रतिशत किस भैंस की नस्ल में होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, जल्दी से बताएं किस भैंस की नस्ल में होता है? मुर्रा। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, राजस्थान में बीसवीं पशुधन गणना की शुरुआत कब से हुई है? ये आपको बताना है। पशुओं की जो जनगणना होती है, बीसवीं जनगणना, पशुधन जनगणना, वो उसकी शुरुआत कब से हुई है जल्दी से बताएं। तो उसकी शुरुआत हुई है सोलह जुलाई दो हज़ार सत्रह से हुई है। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना आप। चलिए नेक्स्ट, अगला भी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स।
राजस्थान में सर्वाधिक ऊंट किस जिले में पाए जाते हैं? राजस्थान में सर्वाधिक ऊंट किस जिले में पाए जाते हैं? जैसलमेर में। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में न्यूनतम ऊंट किस जिले में पाए जाते हैं? पिछला सर्वाधिक था, अब की बार है न्यूनतम। न्यूनतम ऊंट किस जिले में पाए जाते हैं? तो किस जिले में पाए जाते हैं फ्रेंड्स? प्रतापगढ़ में पाए जाते हैं। दो नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। राजस्थान की किस डेयरी को राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की ओर से उत्तर भारत की सर्वश्रेष्ठ डेयरी का पुरस्कार प्रदान किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स, जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या रहेगा। तो इसका सही आंसर रहेगा जयपुर डेयरी है। इसका एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए next very important question, next question very important friends, Rajasthan में बीसवीं पशु गणना के आंकड़े वर्ष 2019 में जारी किए गए हैं। इसके संदर्भ में सत्य कथन को बताइए आप। 2019 में जारी कर दिए गए, इसके सत्य कथन कौन सा है वो आपको बताना है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। तो ऊंट में पैंतीस दशमलव सात प्रतिशत है, सात पाँच प्रतिशत, भेड़ में तेरह दशमलव नौ छः प्रतिशत और बकरी में चार दशमलव नौ आठ प्रतिशत की कमी हुई है। गधे में सबसे अधिक है इकहत्तर दशमलव पाँच चार प्रतिशत की कमी दर्ज की गई है और गाय में तीन दशमलव सात चार प्रतिशत और भैंस में पाँच दशमलव तीन दशमलव तीन जीरो की वृद्धि दर्ज की गई है। उपयुक्त सभी कथन सत्य है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर रहेगा उपयुक्त सभी कथन सत्य है। चार नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं friends, very important. Rajasthan budget 2019-20 में की गई घोषणा के अनुसार एक नवीनक पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान महाविद्यालय खोला जाएगा। कहाँ पे खोला जाएगा वो आपको बताना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो कहाँ पे? जोधपुर में। एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। इसमें आपको सुमेलित करना है फ्रेंड्स, चार ऑप्शन आपके सामने है, सुमेलित करके बताना आपको। एक साइड में संस्थान दिए हुए हैं और एक स्थान में स्थान, जो संस्थान में कौन सी जगह है वो आपको बताना है। तो सात चार ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख करता है इसका सही आंसर क्या रहेगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ इसका सही आंसर क्या रहेगा। सिंचाई प्रबंधन ये कहाँ पे है आपको बताना है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट। सिंचाई प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पे है ये? सिंचाई प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पे, कौन सी जगह पे है? चार ऑप्शन आपके सामने है, तो इसका सही आंसर रहेगा ये, ये कहाँ पे है? कोटा में है। एक का तीन के साथ रहेगा। और फिर है bull mother farm, bull mother farm ये कहाँ पे है? ये चंदन गांव जैसलमेर में है। और बच्चा उर्मुल डेयरी ये है कहाँ पे? बीकानेर में। तो इसका एक नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही रहेगा। फ्रेंड्स यह था हमारा आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं और इसे आप लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और मैं अपने लिए बस आपसे इतना ही कहना चाहूँगा कि आपको व्हाट्सअप ग्रुप में जितने भी स्टडी ग्रुप हैं उसमें से केवल एक ग्रुप में इसे शेयर जरूर कर देना। और फ्रेंड्स आपके फिफ्टी में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना। और आज इसमें टॉपिक के अनुसार ये हमारा नौ नंबर वीडियो है फ्रेंड्स।
नौ हमने नौ टॉपिक पूरे कर लिए और कल मैं आपके लिए सिलेबस का कोडिंग जितने भी हैं वो सारे के सारे मैं आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा फ्रेंड्स। तो और हम मैं आपको बता दूँ रोज़ाना सुबह पाँच बजे हम करंट अफेयर की लाइव क्लास करते हैं फ्रेंड्स, तो आप वो वीडियो भी एक बार ज़रूर देखें। दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।